आप जैसे कि अभी देख रहे हैं, अभी हम पंजाब में हैं और पंजाब में यहाँ पर मछली पालन किया जा रहा है। अभी हम हाईवे से जा ही रहे थे और तो हमें एक फार्म दिखा जहाँ पर मछली पालन किया जा रहा है। तो यहाँ पर इसके ओनर तो नहीं है, लेकिन मैं आपको बेसिक जानकारी दूंगा जैसे कि हमें एक भाई साहब ने बताई है। तो ये देखिए, ये एक चंडीगढ़ के हैं जिन किसान का ये मछली पालन है बिल्कुल हाईवे पे। तो उन्होंने बताया कि भाई उन्होंने ज़मीन खरीद के यहाँ पर मछली पालन कर रहे हैं। आप देख सकते हैं आज के समय में नौकरी जो कर रहे थे, दूर दूर के जो बिजनेस कर रहे थे, आज वे खेती कर रहे हैं, वो भी मछली Farming की। जैसे कि आप इधर देखिए, चारों तरफ ये देखिए किस तरीके से तीन एकड़ में यहाँ पर fish Farming की जा रही है। और इसके अंदर इन्होंने बताया तीन से चार जो वेराइटीज़ है मछली की वह है, जैसे राहू, कतला और देसी वैरायटी, कुछ इस तरह की वेराइटीज़ फार्म के अंदर अभी आपको देखने को मिलेगी। और ये देखिए किस तरीके से यहाँ पर इन्होंने ताल, तार बांधा हुआ है। ये तार जो है ये प्लास्टिक का है। इसका क्या होता है, इसके लाइन से लाइन की दूरी एक फुट है, ताकि कोई जो पक्षी है वो आपका इसके अंदर ना जा पाए, क्योंकि ऊपर से अटैक करके ताकि मछली ना उठाए, तो इसलिए है। और इस तीन एकड़ के फार्म पे एक अकेला बंदा इसको संभालता है। बाकी आप देखिए इधर चारों तरफ देखिए, यहाँ पर मछली इस फार्म के अंदर रह रही है। तो वीडियो को दबा के शेयर करें, पेज को फॉलो करें। हम आपको मछली पालन की जानकारी दे रहे हैं। जैसे कि इस झोड़ के झोड़ झोड़ के ऐसे तालाब कह दिए, जैसे ये भर जाता है तो वहाँ के द्वारा, वहाँ पर जो पाइप लगाओ ध्यान से देखिए, उस पाइप के द्वारा इसका पानी ऑटोमेटिक इसमें चला जाता है। तो ये भी काफ़ी अच्छी किसान ने किया भाई, बार बार एक जगह उसे पानी नहीं भरना पड़ता। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेड पर किस तरीके से यहाँ पर किसान ने डंडे की मदद से इस पर जाल की बुनाई की है। और यहाँ पर फीड वगैरह इसमें समय पर डाल देते हैं किसान इस टैंक के अंदर। सबसे बढ़िया किसान ने, देखो सोचने की बात होती है तो किसान भाइयों, किसान ने मछली पालन के साथ साथ बागवानी की है। अगर आप किनारे की ओर चलते हैं तो यहाँ पर ये देखिए, हर बारह फुट दूर बाद एक अमरूद का पेड़ लगा हुआ है। इससे क्या होता है, किसानों को इसमें कोई फर्टिलाइजर नहीं डालना पड़ता। मछली का जो पानी होता है, जैसे कि इस तालाब का, वो इसमें डालेगा तो फर्टिलाइजर मिल जाता है। तो अमरूद का जो होगा, बागवानी हो गई। बागवानी से क्या हो गया, आपकी एक्स्ट्रा इनकम होगी। जिस बंदे को आप इस फार्म के अंदर रखते हैं जो देखरेख के लिए होता है, तो उसका खर्च आपका अमरूद की बागवानी से निकल जाता है। तो ये मेरे को कमाल की विधि लगी उन्होंने भाई, चारों तरफ मेड बनाई, अच्छे से चल सकते हैं इस पर। और एक साइड में उन्होंने बताया कि देखिए यहाँ पर अमरूद की खेती कर रहे हैं, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये, और ताकि किसानों को करनी भी चाहिए, जिससे हमारे खेत की तार बेड भी हो जाती है। बाकी हम फार्म के लास्ट पे पहुँचने वाले हैं। और बाकी देखिए हर जगह पर उन्होंने फीड का एक ड्राम रखा हुआ है। अगर किसी किसान को फीड वगैरह डालनी है तो वहाँ पर फीड डाल देते हैं उस तालाब में। तालाब काफ़ी सुंदर है, साफ़ सुथरा है, व्यवस्था में है। ये देखिए किस तरीके से यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, थोड़ा रात्रि का समय हो चुका है, लेकिन हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं ताकि किसानों को कुछ अब बेसिक जानकारी दे सके। तो ये देखिए किस तरीके से यहाँ पर ये बंधा हुआ है। इससे क्या होता है, कोई पक्षी इसके अंदर नहीं आ पाएगा, आपकी मछली अच्छे से ग्रो करती है। किसान भाइयों, लगातार इसमें पानी आपको चलाना पड़ता है, इसके अंदर बबल पैदा करना पड़ता है, ऑक्सीजन पैदा करनी पड़ती है, जिससे क्या होता है मछली ऑक्सीजन समय पे मिल पाती है। बाकी यहाँ पर एक भैया बिहार से हैं जो इसमें रहते हैं और बेचारे काम का आवाज़ करते हैं। और बाकी आप देख रहे हैं, हम आपके साथ साथ आगे चल ही रहे हैं। और ये देख सही आप, तो ये एक पूरे तालाब के जो मछली पालन किया जा रहा है, वहाँ पर एक छोटा सा घर बनाया हुआ है जहाँ पर भैया जी रहते हैं। और गोबर का इस्तेमाल भी किया जाता है क्योंकि मछली पालन में गोबर भी चाहिए होता है, क्योंकि इनके फीड में इस्तेमाल करके इनको डाला जाता है और इस तालाब के अंदर। और बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा व्यवस्था है, यहाँ पर ट्वेल भी लगा हुआ है। तो इस तरीके से दूर दूर के जो किसान हैं अब खेती कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा फ़ायदा भी है। और एक पेड़ लगा हुआ है जिसकी छाँव में बैठ सकते हैं। और भैया जी हमें जो यहाँ के ओनर हैं, इन्होंने हमें उनका नंबर भी बताया है। बाकी हम इनसे बात करते हैं ओनर साहब से भी, आपसे नंबर लेते हैं। भैया बिहार, भैया कहाँ से हो आप?
बिहार से।
बिहार से हो। तो ये अपना संभाल रहे हो मछली पालन? कौन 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 सी वेराइटीज़ है इसमें?
हाँ जी।
मछली कौन सी है?
देसी है।
देसी मछली है। अच्छा, अकेले रहते हो? तो ये देखिए भैया, ज़्यादा तो बता नहीं पाएंगे, अकेले रहते हैं। अपना फार्म अच्छा है। चंडीगढ़ से यहाँ आकर जो किसान हैं उन्होंने काफ़ी अच्छा किया। उन्होंने देखो मछली पालन के साथ साथ एक आदमी को रोज़गार दिया उन्होंने। आज ये बेचारे यहाँ पर इसकी देख रेख कर रहे हैं तो एक इन्हें रोज़गार भी मिला है। तो और बाकी अपनी मिट्टी से इन्हें क्या फ़ायदा होता है भाई, मछली तो इन्होंने ले ली, मछली के बाद हुआ क्या, अब इस पानी की सुनिए, हमें जैसे पता लगा इस पानी का सिंचाई में भी उपयोग किया जाता है और जिस जगह पर किया जाता है वहाँ पर खाद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, क्योंकि इसके अंदर इतने मिनरल्स, इतने फर्टिलाइज़र ऑर्गेनिक प्राप्त हो जाते हैं जिससे हमें किसी भी फसल के अंदर रासायनिक खाद नहीं डालना पड़ता। बाकी यहाँ पर आम का पेड़ लगा हुआ है, यह भी काफ़ी अच्छी देखने की चीज़ है। और इस पूरे फार्म का जो मैनेजमेंट है वो काफ़ी अच्छा मुझे मिला है, क्योंकि एक भी खरपतवार यहाँ पर नहीं है। तो किसान भाइयों, बाकी मैंने आपको दिखा दिया, यहाँ पर इनकी किचन गार्डनिंग की जा रही है, जिसमें थोड़ी बहुत ही सब्जियों की खेती यहाँ पर किसान कर रहे हैं। बाकी पूरा फार्म आप यहाँ से एक बार दोबारा देख सकते हैं, पूरा हाईवे पे से लगा हुआ फार्म है ये, हाईवे से सीधा यहाँ पर। और बाकी किसान भाइयों, बाकी आप देख ही रहे हैं, अगर आप आ रहे हैं जैसे यहाँ से लुधियाना जाते हैं आप, तो लुधियाना हाईवे पे आपको ये मिलता है और ये रोड से आपको दिख जाएगा। आप एक बार विजिट करिए, फार्मर से बात करिए, किसान से, क्योंकि अभी तो मैं उनका कॉन्टैक्ट नंबर आपको नहीं बता पाऊंगा क्योंकि पहले मुझे भी उनसे बात करनी पड़ेगी। उसके बाद आप विजिट करिए, उनसे जानकारी लीजिए, तभी आप मछली पालन करें। कई किसान भाई शौक में वीडियो देखते हैं और मछली पालन शुरू कर देते हैं तो काफ़ी घाटा हो जाता है। तो पहले आप रिसर्च करिए, अगर हम 10 लाख रुपए लगा रहे हैं तो पचास हज़ार उसकी रिसर्च में खर्च करें, तब जाके हमें मछली पालन हो, चाहे बकरा पालन हो, चाहे सुअर पालन हो, तब जाके फार्मिंग करें, अन्यथा कोई ऐसी फार्मिंग ना करें। और शायद मेरे को लगता है इन्होंने अच्छा मैनेजमेंट और अच्छी जानकारी के साथ अपना काम शुरू किया है, तभी तो इन्होंने बाग लगाया, उसमें ये फ्रूटिंग कर रहे हैं। इधर मछली पालन का जो तालाब है वह भी काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतनी ही जानकारी थी, बाकी वीडियो को दबा के शेयर करें और पेज को फॉलो करें। जल्दी एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ और इन किसान के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।